नमस्ते दोस्तों, Marble flooring Jitendra Sharma में आपका स्वागत है। आज हम जो इस वीडियो में बात करेंगे थर्टी फोर्टी साइट में construction कॉस्ट क्या आती है, जी प्लस टू फ्लोर की बात करेंगे हम इस वीडियो में। आपने बहुत सी जगह पे देखे होंगे कि आधे घर बने हुए अधूरे ही रह जाते हैं। उसके दो कारण होते हैं, या तो उस प्रॉपर्टी के पेपर बराबर नहीं है, या कोई पास वाले ने कोई स्ट्राइक लगा दी है। एक कारण तो वो हो गया। दूसरा जो कारण होता है, अगर घर बनाते हैं हम, उसकी एस्टिमेट प्राइस अगर सही नहीं बताई गई हो किसी ने, तो उस कारण से भी बजट की प्रॉब्लम आ जाती है और घर पूरा नहीं बन पाता है। तो इस वीडियो से आपको वो हेल्प मिल जाएगी कि आप अगर ग्राउंड फ्लोर बनाते हैं तो कितना खर्चा आएगा, सेकंड फ्लोर बनाते हैं तो कितना खर्चा आएगा, और थर्ड फ्लोर ये जी प्लस टू फ्लोर में टू फ्लोर का है कितना खर्चा आता है, आप इजीली इससे निकाल सकते हैं। जैसे चलिए लेते हैं थर्टी फोर्टी साइड में construction कॉस्ट अभी जो चल रही है वो मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूं। आपको फर्स्ट में लेते हैं ground floor cost. Thirty forty की आपकी साइट है और बारह सौ फीट आपका प्लॉट का एरिया रहेगा। अभी जो एवरेज निकाला है मैंने पंद्रह सौ रुपये फुल फिनिश घर में जो कॉस्ट आ रही है वो फर्स्ट ग्राउंड फ्लोर की अठारह लाख रुपए होगी। और फर्स्ट फ्लोर में जाएंगे वही सेम रेट होगी, और सेकंड फ्लोर में जाएंगे वही सेम रेट होगी। अब सबसे बड़ा सवाल आएगा यहाँ पे कि तीनों फ्लोर की रेट एक जैसे क्यों आ रही है? क्योंकि ग्राउंड फ्लोर की जो रेट आएगी वो ज़्यादा आएगी, तो उसको ये दोनों फ्लोर में कम आएगी। तो एवरेज निकाला है मैंने, इसमें आपका एक फ्लोर फाउंडेशन बनाने में ही चला जाएगा, तो वो रेट यहाँ कवर होगी। जो इसके बचेंगे पैसे से फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर के, वो फाउंडेशन में चला जाएगा। तो ये एवरेज लिया मैंने, ये खर्चा तो आपको आने वाला ही है। तीनों फ्लोर में अठारह अठारह लाख रुपए हो गए, तो ये चौपन लाख की कॉस्ट आएगी। इसमें लेबर भी इंक्लूड है। अगर आप खाली लेबर बेस पे देते हैं तो दो सौ अस्सी रुपये खाली लेबर बेस में, तो इसकी कॉस्ट कितनी आएगी जी प्लस टू फ्लोर में दस लाख आठ हजार रुपये इसकी कॉस्ट आएगी। ये रेट कोई फिक्स नहीं है, अलग अलग शहरों में अलग अलग हो सकती है। और ये भी मैंने एवरेज निकाला है, ये खर्चा तो आपको आने वाला ही है। अगर आप इसमें कुछ हाई में जाते हैं, कुछ जैसे मान लीजिए एक कमाउंट हज़ार रुपये में भी आती है और वही कमाउंट बीस हज़ार में भी आती है। और फ्लोरिंग आप लगाना चाहते हैं तो पत्थर बीस रुपये के भी आता है और आठ दस हज़ार रुपये फिट वाला भी मार्बल आता है। वो आप पे डिपेंड करेगा। इसका इसमें आप खाली स्टील, सीमेंट, रेती में कंप्रोमाइज़ ना करें और क्वालिटी में।
बाकी आप अगर आपका बजट कम है तो आप मार्बल की जगह पे आप टाइल लगाना है, टाइल लगाइए। और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, जैसे इलेक्ट्रिक में इलेक्ट्रिक में तो आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक तो रेगुलर स्विचेस के मिल जाएंगे और एक मॉडुलर स्विचेस। इन दोनों में कुछ ज़्यादा फर्क नहीं है, आप मॉडुलर लगा देंगे तो भी ठीक रहेगा। धन्यवाद दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।